गोड़ा सोता क्यूं नहीं है? हमेशा खड़ा क्यूं रहता है? बैटता क्यूं नहीं है? क्या आपने कभी किसी गोड़े को अन्य जानवर की तहा बैटे हुए देखा है? कुछ जानवर तो दिन के वक्त भी एक निन निकाल लेते हैं क्या आपने घोडे को दिन या रात में कभी भी लेटकर सोते हुए देखा है क्या आपने सोचा है या ऐसा क्यू होता है गोडा भी तो एक जानवर है वो अन्ने जानवर की तरह बैटकर आरब से क्यू नहीं सो क्यूँ नहीं सोता लेट कर रात्री विशराम क्यों नहीं करता गोड़ा कभी सोता भी है या नहीं कही ऐसे तो कही ऐसा तो नहीं कि वो सब की नदर से छुप कर सो जाता है आई ये जानते हैं विडिया चला हो विडियो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ मोबेल एकन को प्रेस करिए एक गोड़ा सब्सक्राइब 24 गंटे में कितनी देर के लिए सोता है गोड़ा एक ऐसा जानवर है जिसे बहुत कम नीन आती है 24 गंटे में मुश्किल से वो 30 मिनट के लिए गहीरी नीन आती है लेकिन इस 30 मिनट के लिए वो ना लेटता है और ना बैटता है वो खड़े खड़े दिन भर में कई बार छोटी छोटी नीन इजब की ले लेता है प्रकूर्ती ने उसे पैरों की रचना इस परकार से बनाई है कि वे बिना गिरे नीन ले लेता है कैसे पता चलता है कि गोड़ा आराम कर रहा है थकान से बचने के लिए जब घोड़े खड़े होते है तो चारों में से एक कोई एक पैर थोड़ा सा उपर उठा रखते है ऐसी इस्तिती में शरीर का वजन तीसरे पैर पर होता है बारी बारी से वो ये अपने एक पैर को उपर रख कर चारों पैरों की ठकान मिटा लेते है यानि अगली बार आप जब भी किसी गोड़े को देखे तो सबसे पहले उसे पैर देखे यदि उसका पैर उपर है तो कुरुपया करके उसे डिश्टप ना करे क्योंकि वो नीन में है यही हम जबरदस्ति गोड़े को बिटा दे तो क्या होगा गोड़े की बनावट ही कुछ ऐसी होती है जिसकी वज़ा से वो ज्यादा समय तक बैठा या लेटा नहीं जा सकता बैठने की स्तिती में शरीर का पुरा भार गरदन और पेट के माध्यम के भाग पर आ जाता है जिसकी वज़े से वो सास पूरी तरह से नहीं ले पाता इसलिए वो थोड़ी दिर बैठता और फिर वापस आज़ा हो जाता है क्योंकि उसके चैके फैपड़न में पूरी तरह से पही ले पाता उसके गर्दन के बनावट की वजह से और उसके पेट का पूरा वदन जो है तो पेट की तरफ आ जाता है इसलिए वो पूरी तरह सास नहीं जब भी आप किसी गोड़े को बैटा हुआ या बहुत देर तरह लेटा हुआ सा देखे तो समझ लेना कि उसकी जान खत्रे में है और उसकी जान जाने के पूरे पूरे चानस बन जाते है जब भी आपको इस तरह से गोड़ा बटा हुआ या लेटा हुआ दिके तो उससे तुरांट चेक अप करवा लेना चाहिए कि उसकी सास में उसकी तब्यात में कुछ खराबी तो नहीं अच्छा दगा दोस्तों आपको यह वीडियो तो इस वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते आने वाली एक नई वीडियो के साथ जब तक के लिए गुड़ बाए